हरिओम हरिओम। मनुष्य शरीर भोग भोग के लिए नहीं मिला है। मनुष्य शरीर सारे दुखों से पार जाने के लिए मिला है। यही तनु खल कर फल भोग न भाई, अनित्यम असुखम लोकम इमं प्राप्य भजस्व माम। पशु शरीर भोग के लिए है, इसलिए मनुष्य शरीर न तो डॉक्टर बनने के लिए, न तो पैसा कमाने के लिए, न तो परिवार बढ़ाने के लिए है। इसलिए भगवान ने एक बुद्धि दिया है और बुद्धि में एक तरह का जो कुछ भी मिले उसके साथ कुछ और देखने की कोशिश करता है। उसको एक असंतोष डाल दिया है, और क्या है इसके बाद? उसको भौतिक सुख मिल गया, फिजिकल सुख मिला, तो उसके बाद इमोशनल सुख चाहता है व्यक्ति। इमोशनल मिल गया, फिर उसको लगता है हमें कुछ इंटेलेक्चुअल सुख मिले, फिर उसको लगता है हमें स्पिरिचुअल सुख, कुछ बड़ा सुख चाहने की इच्छा है। वो संतोष नहीं उसको मिलेगा। परीक्ष लोकान कर्म जितान ब्राह्मण निर्वेदम आदायत। मुंडक श्रुति में गुरु के पास स्टूडेंट गया। स्टूडेंट ने, गुरु ने पूछा, भाई तुम क्यों आए, इतनी मेहनत करे तुम आने में क्यों आए? तो शिष्य ने बोला, परीक्ष लोकान कर्मचितान ब्राह्मण निर्वेदम आयाद नास्ति अकृता कृतेन। बोले हमने संसार के सारे अनुभव को देख लिया ठोक बजा के, जो हम चाह रहे हैं नहीं मिल रहा है। बोले तुम क्या चाह रहे हो? बोले हमें अबाधित सुख चाहिए, किसी देश काल वस्तु में न हो, हर देश काल में हर वस्तु में हो, बिना काम का सुख हो और अंतरंग का सुख हो, जैसे हो। हम सबका इष्ट सुख ही है, सब समय, सब जगह, सब काल में, सब लोगों के साथ, बिना काम किए।
बिना काम के सुख चाहिए, क्योंकि अगर काम करके सुख मिला तो हमसे अलग होगा। और अंतरतम का सुख चाहिए, पांच चीजें सुख के साथ है। तो हर समय, हर देश में, हर काल में, अंतरतम में और, और बिना कर्म का तो फिर भगवान ही होगा। तो ऐसे बोलो ना कि भगवान चाहिए। तुम जो अपनी असली इच्छा है, एड्रेस योर रियल डिजायर, और तुम बोलते हो कि हमको धन चाहिए, तो तुम अपनी जो असली इच्छा है उसको तुमने छोड़ के झूठी इच्छा के पीछे भागे तुम। नहीं, ठीक कह रहे हैं ना? जो सब जगह है, सब देश में है, सब काल में है, बिना बनाया हुआ है और अंतरंग का है, वो तो या आत्मा होगा या भगवान होगा। तो तुम उसको कुछ और नाम क्यों दे रहे हो? यही, यही मुख्य बात है। तो मतलब वो सुख अगर सब समय होगा तो अभी भी होगा और हमारे अहम से अलग नहीं हो सकता, लेकिन हमको पता नहीं उसी का नाम मोक्ष है। और जिस प्रोसेस से जानते हैं उसका नाम ज्ञान योग है। लोकेस्मिन द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नघ, ज्ञान योगेन ज्ञान सांख्या नाम, कर्म योगेन योगी नाम। भाई, भाई तो रास्ता स्पष्ट है ना, जो आपको जब जो आपको कोई चीज मिल भी गई तो हर समय हर जगह तो नहीं रहेगी। ये तो कॉमन सेंस बताता है, ये तो कॉमन सेंस है। You don't need, it's not this, it's not a rocket science. हमें अच्छी पत्नी मिल गई लेकिन हर समय हर जगह नहीं रहेगी। <laughs> हमें अच्छा धन मिल गया, नहीं रहेगा। पांच कंडीशन तो फुलफिल करेगा नहीं, पत्नी को मेंटेन करना पड़ेगा या पति को मेंटेन। यहाँ कोई मेंटेनेंस फ्री नहीं है कुछ। बातचीत करना पड़ेगा, घूमने घुमा ले जाना पड़ेगा, खाना पीना बनाना पड़ेगा, तब भाई तब भी पता नहीं खुश हो ना हो। शरीर भी ऐसे ही है अपना। जिस सुख में पांच चीजें लगी हैं हमें वही चाहिए, मतलब वो होगा। कोई हम बड़ी बात तो ऐसी नहीं बोल रहे हैं, लेकिन आप उसको समझिएगा। तो फिर हम एक चीज से आसक्ति क्यों करें फिर? मतलब ये तो गलत बात है। कटोरी में थाली डाल रहे हो आप, जो सब जगह है सब में है, उसको एक जगह पाना चाह रहे हो। थाली में कटोरी ठीक है, लेकिन आप कटोरी में थाली एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। अब तुम्हें जिंदगी लगा दो, कटोरी में थाली नहीं जाएगी। इसका नाम ज्ञान हो।
आप तो वेदांत शायद श्रवण करते होंगे, इसलिए हमने स्पर्श किया। उसके लिए जिस अंतःकरण की जरूरत है वो कर्मयोग से तैयार होता है। कर्मयोग का ही दूसरा नाम सेवा है। अब आपको एक बात हम सुनाते हैं, आप तो जानते होंगे, न तो शिक्षे, हम कोई सिखा नहीं रहे हैं, हम तो अब तो स्मारे, हम याद दिला रहे हैं। हाँ देखो, एक बात ध्यान देना, हर आदमी के जीवन में ना, अब हम आते हैं कर्मयोग के पे, जिसका नाम सेवा है। उसको कुछ एक जगह दिया, कोई काम दिया गया है, कोई व्यक्ति दिया गया है, शायद उसका नाम विराट का कोई अंश आपको दिया गया है। उसको आप परिवार बोल लो, ऑफिस बोल लो, आश्रम बोल लो, घर बोल लो। You are given one part of the Virat, जहां पे आपको समर्पण करना है। आपके पास पैसे हैं, आपके पास शरीर है, आपके पास समय है, इनकी माध्यम से आप वहां अहंकार दीजिए। यही उद्देश्य है। कर्मयोग मतलब अहंकार को जो मुलायम बना दे। घर होगा शायद, लेकिन कहीं तो होना चाहिए जहां पे आप अपने, अपनी मान्यताओं को किसी बड़ी मान्यता के सामने छोड़ रहे हैं, अपने छोटे अहम को बड़े अहम के सामने छोड़ रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, हम जब बोलते हैं अहंकार त्याग, तो छोटा अहंकार तब त्याग होता है जब हम बड़े अहंकार के साथ को ले लेते हैं, बड़े के किसी अहम में विलीन कर देते हैं। हम गुरु के हैं, हम भगवान के हैं। अस अभिमान जाए नहीं मोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। मैं सेवक सचराचर रूप स्वामी भगवंत। ठीक है, जैसे आप यहाँ बैठे हैं तो यहाँ एक अभिमान है कि हम यहाँ Ramayan के श्रोता हैं। भाई यही तो है। कहीं न कहीं तो हमें अपने अहम का विसर्जन करना पड़ेगा, बिना उसके वेदांत आएगा नहीं मन में। जो षट संपत्ति है, विवेक वैराग्य है, ये सब बनती नहीं है। विवेक वैराग्य सेवा से आती है, षट संपत्ति उपासना से आती है। उसके बिना वेदांत में आप सुन तो लोगे लेकिन ध्यान नहीं कर पाओगे, वो इंटरनलाइज नहीं होगा।
इसीलिए आप देख रहे हैं सारे, देखो, और सेवा का मतलब क्या होता है? किसी बड़े संकल्प को लेके छोटा संकल्प छोड़ देना। किसी बड़े के संकल्प को लिया और छोटा संकल्प छोड़ा। बोले हम अपनी गुरु की सेवा कर रहे हैं, इसका मतलब नहीं हाथ पैर दबा रहे हैं। सेवा मतलब है उनका कोई संकल्प था और उस संकल्प को हमने लिया और अपने छोटे संकल्प को छोड़ दिया। कष्ट होगा, बोले हम उस कष्ट के लिए तैयार हैं। It is more internal. Body हमारी रहेगी, संकल्प उनका रहेगा। I mean he will be having another local address called this body. It is his body where he is operating through this body. इस शरीर से हमारे गुरु काम कर रहे हैं, हमारे भगवान काम कर रहे हैं, शरीर हमारा काम उनका रहेगा। इसी का नाम सेवा हो जाती है। लेकिन अगर हमारा खुद का अहंकार रहेगा, खुद का संकल्प रहेगा, तो फिर हम जो है सेवा नहीं करेंगे और विराट आपके अहंकार का विरोध करेगा। सारा दुख इस बात का प्रमाण है कि हम किसी संकल्प को जो भगवान छुड़वाना चाहते हैं हम नहीं छोड़ पा रहे हैं। फिर से बोल देते हैं, बोले ऐसा बोल के आप दुखी मत करिए। <laughs> ऐसा आप बोल के दुखी मत करिए। सारा दुख नहीं, फिर से बोल देते हैं, सारा दुख ये बताता है कि ईश्वर का संकल्प हमारे में घुसना चाहता है, हम उसको फेंक रहे हैं और अपनी गलत बात को और गलत संकल्प को हम पकड़े हुए हैं। Resistance to God's will is sorrow. Resistance to God's thought in me, resistance to God's claiming my self is sorrow. वो हमको अलग देखना चाहता है, अलग कुछ करवाना चाहता है। ठीक है ना, मुश्किल बात नहीं बोल रहे। अब यहां देखो, राम जी ने कैकेयी और दशरथ जी का संकल्प ले लिया, सीता जी ने राम जी का संकल्प ले लिया, राम जी के सुख का संकल्प लिया, श्री लक्ष्मण जी ने राम जी के सुख का संकल्प ले लिया। कोई अपना संकल्प नहीं था लक्ष्मण जी और राम जी का कोई अपना संकल्प नहीं था कि हम यहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे, राजा बनेंगे। अब वन में जाएंगे, आप देखो कि कहीं भी, भी वो नहीं बोलेंगे हम यहीं रहेंगे, हमको भी यहीं अपना हम रहना, हम वहाँ नहीं रहे। वो ऋषि से पूछते हम कहाँ रहें।
विश्वामित्र जी के पास गए, वो भी उनका संकल्प नहीं था। ताड़का को मारा, वो भी उनका संकल्प नहीं था। धनुष को तोड़ने के लिए गए, वो भी उनका संकल्प नहीं था। गुरु ने कहा भाई तोड़ो। मिथिला गए, वो भी उनका संकल्प नहीं था। नहीं, ठीक है ना। आप, आप, आप इसके मर्म को आप पकड़ना। हम लोग अब बोले हम लोग संकल्प न ले, फिर आप संकल्प ले लो, लेकिन भगवान का बनाने की कोशिश करो। और आपको करते करते जीवन में जीते जीते आपको पता चल जाएगा कि ये संकल्प भगवान का नहीं था या था, इन ड्यू टाइम। ऐसा नहीं कि नहीं पता चलेगा आपको। हमें यहां रहना है, ये संकल्प भगवान का था। हमें ये काम करना है। आपको विराट का एक अंग दिया है, आप उसको, वो आपका समर्पण स्थान है। यहाँ पे आपको अपना अहंकार छोड़ना पड़ेगा। क्या ये एरिया है, इसका नाम पति है, इसका नाम पत्नी, इसका परिवार, इसका नाम ऑफिस, इसका नाम इंस्टीट्यूशन। यहाँ पे हमारे अहंकार त्याग के लिए आपकी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। बोले हम नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ोगे तो पिटोगे, फिर आवाज नहीं होगी, चोट बहुत लगेगी, फिर पिटाई होगी। हो सकता है कोई भी, और आपका कौन सा आपका ऑल्टर रहेगा वो भगवान डिसाइड करेंगे। बोले हम सबकी सेवा कर सकते हैं इसके अलावा, बोले यही रहता है पास में हमारे, लेकिन, लेकिन <laughs> वो आपका, आप नहीं डिसाइड करिएगा, वो भगवान अपने आप आपको चुन के देंगे कि ये हमारा एक अंश है, जैसा तैसा है, इस, इसी के सामने तुम अहंकार छोड़ो अपना। सेवा मतलब अहंकार छोड़ के भगवान के अहम को अपने में लेना और उस सिस्टम को, उस जगह को सुख देना। और सुख देने में चार चीज चाहिए। एक तो मान्यता होनी चाहिए कि ईश्वर का है ये, दूसरी भाव अच्छा, स्वभाव अच्छा, तीसरी वाणी, चौथा कर्म। चार चीज से सेवा होती है। अगर आपके सामने कोई बड़ा है ही नहीं तो सेवा क्या होगी? अगर लक्ष्मण जी को राम छोटे ही मालूम पड़ते तब वो क्यों जाते? जिसकी मान्यता में कोई बड़ा नहीं है कि कई ने सेवा नहीं किया किसी की, रावण ने सेवा नहीं किया किसी की ज्यादा, शिव जी की सेवा किया लेकिन वो भी आधी अधूरी किया, दुर्योधन ने नहीं किया, कर्ण ने नहीं किया। अगर गुरु को भगवान मानता झूठ नहीं बोलता।
वो बड़ा नहीं मान पाया जितनी जरूरत थी। कुछ तो बड़ा हो। चार बात बोला था, एक तो मान्यता, दूसरा क्या था? भाव बहुत होना चाहिए। भाव मतलब स्वभाव अच्छा होना चाहिए। कामी, क्रोधी, लोभी, लालची, इन लोग क्या सेवा करेंगे? करके कुछ दिन बाद कंपेयर करेंगे, एक्सपेक्टेशन होगा। It's not an easy thing. हर गिरी ते गुरु सेवक धर्मो, कैलाश पर्वत से भी भारी है सेवा का धर्म। भरत जी बोलते हैं हर गिरी ते गुरु सेवक धर्मो, क्योंकि उसमें बहुत कुछ ऐसा होता है कि जो आपके मन का नहीं होता है। समर्पण की वासना नहीं होगी तो आप you will will not be long player in serving somebody. आप शुरू करोगे बड़े जोश के साथ, लेकिन आगे पीछे रोकोगे या आप भाग जाओगे उस एरिया से। तीसरा है वाणी से सेवा होती है। आप देख रहे हैं इन लोग कैसे बात करते हैं, आपने देखा ही है। और राम जी के बारे में कितने वाणी में बोला गया। वाणी से किसी को उन्होंने कभी भी, खुद भी बोलते हैं, दूसरे भी बोलते हैं। बहुत संभाल के, सोच सोच के, जैसे खोआ को पा, जैसे दूध से खोया बनाते हैं, मावा जिसको बोलते हैं, उसको ऐसे ऐसे उठते रहते हैं आँच में, उसी तरह से वाणी को तपस्या में पकाना चाहिए, आँच लगानी चाहिए। बोले आँच कहाँ लगाएँ वाणी में? यहां स्टोव लगा लें। आँच लगाना वाणी में मतलब ये है कि आप शास्त्र के वचन को रिफर करके, क्या ये सही बात है, ये ठीक बात है, क्या गीता अनुसार है, ये भागवत अनुसार है ये। सत्संग तो इसीलिए करते हैं ना कि हमारे हमारे स्टैंडर्ड्स बदल जाएं, ये ठीक हो जाएं, इसीलिए सत्संग करते हैं। ये तो आपको स्टैंडर्ड बना रहे हैं, ये थोड़ी ना फक से जो बात है हमने फटाक से बोल दिया। कच्ची वाणी है, उसमें मिठास नहीं होगी। ये तीसरी बात थी। और चौथी चीज हम आपको बोलाएं, जितना एजुकेशन सिस्टम है, जो स्किल डेवलप, ये आपको सेवा को तैयार करने के लिए है बस। आप सीए बन गए या आप आईएएस बन गए, आप मैनेजर बन गए, आप इंजीनियर बन गए, आप कंप्यूटर साइंटिस्ट बन गए, जो कुछ भी आप बने हो, आपको इस टूल से अपने को कूल रखना है। Tool should make you cool and not a fool. ये टूल है।
अब आप देखो क्यों लक्ष्मण, वो कहीं कुछ काम करने लक्ष्मण जी नहीं गए, कहीं और नहीं गए। आप, आप Ramayan की जो अंतरंग चीज है ना उसको मिलाओ। It's not a story, ये केवल सीरियल नहीं है देखने के लिए रामानंद सागर का कि हमने देख लिया, अप्रिशिएट किया कि बड़ी बढ़िया राम ने एक्टिंग किया है, बहुत अच्छा है, सीता बहुत अच्छी बनी है, बहुत अच्छा दृश्य था। हर चीज ऑब्जेक्टिफाई क्यों करो? वो Ramayan सब्जेक्ट, सब्जेक्टिफिकेशन के लिए। ऑब्जेक्टिफाई आप करो सक्सेस फेलियर को। हमारा नहीं सक्सेस, हमारी फेलियर नहीं है। इसकी आप म्यूजिक समझो। हमको लगता है पाँच दस हजार साल पहले थे, उस समय के लोग बड़े आइडियल में रहते थे, उस समय की साहब बात अलग थी साहब। हाँ, जोधपुर में साहब बोलता है, ये साहब क्यों जी, है ना, साहब नहीं, आइए साहब, यही है ना। हाँ, आइए साहब, जाइए साहब, जाइए नहीं बोलते, पधारो साहब। हाँ, जाने को ही पधारो, हाँ जा रहे हो तो ही पधारो सा, है ना। हाँ, ये नहीं, हमने एक बार सिधारो बोल दिया। आइए सा, पधारो सा, पधारो सा। बहुत मीठी भाषा है वैसे वहाँ की। इसकी म्यूजिक है आप। ये दस हजार साल बा-, पहले नहीं हुई थी। एक राम थे, एक लक्ष्मण थे, स-, स-, उन्होंने इतना किया, हम तो वैसे ही हैं, डब्बू गोबर गणेश, वो नहीं है। उसकी ट्यून समझना पड़ेगा। ये कोई कहानी नहीं है आप पढ़ के उसको रख दिए, बच्चों को सुना दिया, हम खुश हो गए। What it has to give to me, हमको क्या देना है Ramayan को? हाँ, हम, हम कहाँ गलती कर रहे हैं, हम कहाँ हमारी समझ में गलती है, या सही समझ क्या है इस इशू पर। You are not meant to earn money, you are not meant to have only external things. वो उद्देश्य ही नहीं है किसी चीज का। लक्ष्मण जी ने एक संकल्प आप बता दो लक्ष्मण जी का, अभी आपको दिखाएंगे, आगे हम दिखाएंगे कहीं पे किसी का, और आपका क्या एक सिस्टम आपके अंदर संकल्प देगा, this is your job. ये तो एक बात हो गई, थोड़ा हम Ramayan <laughs> खोले नहीं, हम लोग देखते हैं। आज तीसरा दिन है, शायद चौथा दिन है आज। अच्छा, चौथा दिन है।
हैं? छः सात आठ हो गया, आज नवा है, नौ है, अभी तो रिलैक्स कर लेते हैं। अट्ठारह उन्नीस को पता चलेगा। नहीं नहीं पता नहीं चलेगा, हो जाएगा ठीक से, आप चिंता मत करो। अब सुमन जी का रथ तैयार था, अगर आपको याद हो, हम लोग वहां पे छोड़े थे। और अध्याय आप चत्वारिंश, this this is for thirty, sorry fortieth, चत्वारिंशत मीन्स फोर्टी, फोर्टियथ। इसमें आप दसवां, अब उनका दसवां श्लोक देखिए। ततः सुमंत्र काकुत्स्थम प्रांजलिर्वाक्यमब्रवीत् विनीतो विनयज्ञश्च मातलिर्वासवम यथा। देखो सुमन जी तैयार हैं। सुमंत्र उनके मंत्री थे, सुमित्रा नहीं, सुमंत्र अलग हैं, सुमित्रा अलग हैं, हाँ बलि अलग हैं, बाली अलग हैं। कई लोग बहुत ही हर चीज में कंफ्यूज रहते हैं। बलि जो हैं, जो जिन्होंने तीन तीन इस, हाँ क्रम में विक्रम जो वामन भगवान जिनके पास आए थे, बाली सुग्रीव के भाई थे। बोले हमें तो सब एक ही लगते हैं, हमें लगा बाली ने वामन भगवान बाली के लिए आए, वो बलि हैं। स्पेशली जब इंग्लिश में लिखेंगे तो कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए फिर ऊपर ऐसे एक एक के ऊपर लाइन लाइन होती, वो आ है, आ अलग है, आ अलग है, बी ए और ए के ऊपर एक डैश होता है, उसको क्या बोलते हैं? नहीं नहीं, उसको उस डैश का कुछ नाम नहीं है, कुछ तो होगा। तो सुमंत्र जी आए। अब देखो कैसा महामार्मिक सदृश है। और प्रांजलिर वाक्यम अब्रवीत, उन्होंने हाथ जोड़ के बोला, किसको बोला? भगवान राम को। वो हैं कैसे? विनीतः विनयज्ञश्च। देखो दोनों शब्द, एक विनीत है, एक विनयज्ञ है। जो विनय के बारे में जानता है, स्वभाव से विनीत है, बुद्धि से विनयज्ञ है। आप पकड़ना वाल्मीकि Ramayan में जो अंदर की बात है ना, आप पकड़ लेना, तब आपको समझ में आएगी कि यार ये बात तो हमने सोची भी नहीं थी। विनयज्ञ है, जैसे धर्मज्ञ एक शब्द है, एक शब्द धर्मज्ञ आया था। विनयज्ञ मतलब विनय क्यों होना चाहिए, कहाँ से होना चाहिए, फल क्या है, नहीं होने पे क्या होता है, सब चीज विनय से ही मिलती है। ध्यान देके सुनिएगा, सारे सद्गुण का आधार एक विनय ही है। उस विनयी को प्यार मिलेगा, विनयी को आदर मिलेगा, विनयी को ज्ञान मिलेगा, विनयी को अपॉर्चुनिटी ज्यादा मिलेगी।
अहंकारी को अपॉर्चुनिटी कम मिलती है, उसको प्यार भी कम मिलेगा। क्या विद्या ददाती, उसके बाद विनय से आदमी खाली हो जाता है। समुद्र में पानी भरता है क्योंकि जितना बरसता है समुद्र गहरा है। पर्वत का जो शिखर है वो पानी वहां ठहरता नहीं है, ठहरेगा वहां जहां पे, जहां पे एक स्पेस होगी, जो नीचे होगा। तो विनय का तात्पर्य है, ध्यान देकर सुनिएगा, हम मानते हैं कि हमें बहुत नहीं आता, हम ये खुशी के साथ मानते हैं कि नहीं आता। हम लोग एक विषय में भी पारंगत नहीं हैं और अनंत विषय सृष्टि में है। दूसरी चीज, हमारा कहीं पे भी कंट्रोल है नहीं ज़्यादा, हम कोई बहुत बड़े बड़े नहीं हैं। हाँ, क्यों? अरे इतनी बड़ी सृष्टि में आप, आप बता दो, एक चीज बता दो, हम एक रुमाल उठाते हैं, इसका धागा कहाँ से आया नहीं पता, वो धागा बना कैसे, किस फैक्ट्री में बना नहीं पता, कॉटन बना, वो कॉटन कहाँ से वो फूल आया था कॉटन वाला नहीं पता, जो एक कॉटन होता है, जो कपास होती है, नहीं पता, हर चीज के साथ नहीं पता। हम बता सकते हैं कि अमुक दुकान से आया, दुकान वाला बोलेगा नहीं हमने उस फैक्ट्री से लिया, फैक्ट्री वाला बोलेगा नहीं, लेकिन वो जो कॉटन था कोई किसान के पास जाओ, लेकिन उस कॉटन का बीज कहाँ से था वो नहीं बता पाएगा। जितनी चीज है हम लोग ऐसे ऐसे अज्ञानी हैं, क्या बोले आपसे। सर पे कितने बाल हैं नहीं पता, मतलब कोई गंजा होता उसको भी नहीं पता कितने बाल, कब तक जीवन है नहीं पता, मृत्यु कैसे होगी नहीं पता। अच्छा, एक सब्जेक्ट आप बता दो जिसमें आप मास्टरी हो। हम बता रहे हैं जितना आप जानोगे किसी विषय में आपको लगता है कितना कम पता है हमें उसमें। नहीं। <laughs> कल के क्या फल आएगा पता नहीं। जब इतनी चीज नहीं पता है तो तुम क्यों छाती ठोक के बोल रहे हो कि हम बड़े हैं? उनसे होता है बात, एक दिन बिना सोए आप दिखा दो, 24 घंटे लगातार डोंट स्लीप, 24 आवर आप प्रण कर लो कि नहीं सोएंगे, 24 घंटे आप जाग के दिखा दो हमको। इतने हम लोग लाचार हैं। खड़े रहो तो लगता है बैठ जाओ, बैठे हो लगता है खड़े हो जाओ, इस करवट रहो लगता उस करवट हो जाए, उस करवट रहो लगता इस करवट हो जाए। जो नीचे बैठते उनसे पूछिए, एक पैर नीचे के ऊपर रहता है, फिर थोड़ी देर में लगता है कि इस पैर को ऐसे कर लेते हैं और धीरे से आप छिपा के कर लेते हैं। फिर कुछ देर बाद उसको ऊपर कर लेते हैं। जो कुर्सी वाले हैं थोड़ा ऐसे हो जाते हैं, इधर से फिर ऐसे हो जाते हैं, फिर कभी यहाँ टेक लगा लेते हैं। ये तो अपनी सामर्थ्य है। बोले कुछ गद्दा तकिया वगैरह ले आए, गड़ रहा है। मतलब हम लोग के पास इतनी हेल्पलेसनेस है। काहे का अभिमान है मेरे प्यारे। उसके सामने विनम्र हो, भगवान से कहो कि हमारे अहंकार आप हटा देना भगवान, हमारी इतना ही करना। हम अपने आप को बड़ा ना समझे कहीं पे, हम आपके चरण में रहें, बस इतना ही। अगर अभिमान तो है ही, मान, मांगने में क्या हर्ज, इसी का नाम तो नमा है, अर्चना का स्वर नमा है। आप पढ़ते ना विष्णु सहस्त्रनाम, ये तो, ये तो स्तोत्र है, लेकिन जब अर्चना होती है तो नमा होता है बार बार। विष्णवे नमः, ओम वषट्काराय नमः, यही तो बोलते हैं आप। अर्चना नमा है, नमे अस्ति, इसको बोलते हैं विनयज्ञ। विनयज्ञ, it is a full understanding about the word Vinay. जैसे धर्मज्ञ है, कृतज्ञ है, ज्ञ जहां भी आता है ना, जानाति के अर्थ में आता है, जानाति के अर्थ में। हाँ, धर्म को जो जाने धर्मज्ञ। ऐसे नहीं कि बोले विनयी रहा करो, बी हम्बल, वो नहीं। क्यों, वाई, हजारों चीजें हैं। और उन्होंने राम जी को बुलाया, जैसे कि मातली, मातली मतलब इंद्र के जो सारथी हैं वो इंद्र को बुलाते हैं, बोले आइए आप आइए। और जैसे ही राम जी बैठे उस पे, अपने रथ पे, लोग पीछे भागे।
लोग उनके पीछे भागे। अब भगवान ने कहा, भाई थर्टी फ़र्स्ट श्लोक, सूतम संचोदयामास त्वरितम वायतामिति। बोले जरा जल्दी करो आप। और सब लोग बोले राम हमको देखो, जाओ मत, राम जाओ मत। <clears throat> यहां तक तो ठीक था। दो लोग जो दौड़ रहे थे पीछे, वो बड़ा पैथेटिक लग रहा था। एक थे श्री दशरथ जी और दूसरी थी कौशल्या जी। <laughs> ऐसा लिखा हुआ है। <clears throat> तो ये दोनों भाग रहे थे पीछे पीछे। देखो व्यक्ति को ऐसा होना चाहिए, उसके जाने पे दूसरों को लगे कि ये ना जाए। वो तब होता है जब साथ रह के व्यक्ति अपने स्वभाव से, अपने प्यार से, अपनी वाणी से दूसरों को, दूसरों को सुख देता हो। गुरुदेव बोलते थे ना, cultured give happiness wherever they go, uncultured whenever they go. बिछुरत ताही प्राण हरि ले ही। <laughs> ऐसा ना, गोस्वामी जी ने बोला बिछुरत ताही प्राण हरि ले ही। बिछड़ते हैं ऐसा लगता है प्राण चला गया। मतलब कोई लोग बड़े इम्पोजिंग होते हैं, हर जगह टोकाटाकी करते रहते हैं। उनको पता नहीं है कि दूसरा हमारे इस इंटरफियरेंस को पसंद नहीं करेगा। व्यवहार का जो तरीका है, आप दूसरे के मन में बैठ के देखो कि इसको क्या चाहिए। फिर से बोल दें, दूसरे के मन के अंदर बैठ के रिस्पॉन्स को पता लगा के फिर रिस्पॉन्ड करना, यही व्यवहार का मर्म होता है। ये शायद इनको पसंद नहीं आएगा ऐसा, लेकिन हमारे स्वभाव में काफी वेग रहता है। वी आर इन इम्पल्स, फट से कुछ भी कर दिया। आप उनके दिल में बैठ के देख लो थोड़ा सा, थोड़ी देर के लिए। इच्छा की बात छोड़ो तुम, जिंदगी जीना जीना नहीं होता। जब आपने लोगों को नहीं प्रसन्न किया तो क्या भगवान प्रसन्न होंगे? अब ये जो हैं कौशल्या जी भाग रही थी और दशरथ जी, ये दो लोग भाग रहे थे और हाथ ऐसे ऐसे करके बोले राम रुक जाओ, राम रुक जाओ। राम जी रुक गए। राम जी रुके तो नीचे उतर आए रथ के, बोले राम मत जाओ, तुम, तुम मत जाओ राम। जैसे गाय भागती है बछड़े के पीछे, वैसे ही दोनों भाग रहे थे। अब क्या बोले राम जी? कहा हम आ जाएंगे। फिर ऊपर चढ़ गए। हाँ, हाँ देखो फोर्टी फोर्थ श्लोक देखो। तथा रुदंतीम कौसल्याम रथम तम अनुधावतीम क्रोशंतीम राम रामेति हा सीते लक्ष्मणेति च। मिल गया ना?
रुदंतीम, ये इसको बोलते हैं शत्रु प्रत्यय। एक शत्रु प्रत्यय होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। क्राइंग, एक होता है वीपिंग, होता है क्राइंग, समझ ना? एक होता है सॉबिंग। वीपिंग तो कोई रो रहा है और हाँ, लेकिन क्राइंग में जोर से रो रहा है, तो मतलब आवाज आ रही है। एक तो आप ऐसे रोते हो, आंख से आंसू टपाटप निकल रहा है, लेकिन कभी-कभी जब बहुत दुख होता है तो आदमी बहुत तेज रोने लगता है। शायद आपका अनुभव हो, कभी भगवान न करे आपको ऐसा समय मिले, लेकिन ऑटोमेटिकली आदमी बोल के रोने लगता है, आवाज आने लगती है उस रोने में, उसको बोलते हैं crying, not weeping, not sobbing. Sobbing तो है कि इसकी उसकी सुनाई पड़ रही थी, ऐसे कोई ले रहा है, कार के पीछे बैठा था कोई, मतलब हल्का हल्का रो रहा है, लेकिन कभी कभी you are out of control, इसको बोलते हैं इनकंसोलेबल, ही वाज इनकंसोलेबल। वो, वो रोने लगे, क्रोशंतीम राम राम सीता सीता। फिर वो रुक गया, दो बार हो गया, दो बार तीन बार ही हो गया। राम जी बोले तुम जा ही नहीं पाएंगे ऐसे तो। <laughs> बोले तुम चले जाओगे तो हमारा प्राण क्यों नहीं जा रहा है। अब फिर आगे बढ़े तो ये लोग तो बढ़े आगे। तो कहाँ गया वो, एक चीज आपको हम दिखाते हैं यहाँ पे। हम्म, एक, एक ऐसा प्रसंग आता है कि दशरथ जी भाग रहे थे, भाग रहे थे, भाग रहे थे, और हाँ इसी में तो है ये, राजा ने बोला, अब भगवान राम ने बोला, बोले राम राम। अब इन्होंने बोला सुमंत जी तेज चलाओ। बोले वो पूछेंगे बाद में, आप तो निकल गए, आप तो वनवास चले जाएंगे, हमसे पूछेंगे। बोले तुमसे पूछें, तुम बोल देना हम नहीं सुने। ये बहुत रेयर जगह है जहां राम जी ने झूठ बोला। ये है 47 श्लोक में। न औष न औशरोषम इति राजानम उपालब्धोपि वक्ष्यसि चिरम दुखस्य पापिष्ठम इति राम तम अब्रवीत। क्योंकि वो इस तरह से भागते रहेंगे, कहीं गिर विर जाएंगे और लोग भी परेशान होंगे, इससे अच्छा है वापस चले जाएं वो। हमने बोला था ना ये हार्ड होना पड़ता है।
<laughs> आप कहीं ना कहीं तो हार्ड हो गया, आगे पीछे कहीं तो हार्ड हो गया। अब वहां जब वापस आए तो देखो, जब तक विरह नहीं होता तब तक जो है ना, भगवान का सुख पकता नहीं है। जो हमारे अंदर, अब उनके अंदर जो केकई को लेके सुख बुद्धि थी वो खत्म हो गई। एक डेवलपमेंट ये हुआ उनकी, जो बड़ा अट्रैक्शन था, मन में बड़ा प्रेस था, कितनी अच्छी है, सबसे अच्छी है, हमारा बड़ा ध्यान रखती है, हमारे साथ युद्ध में जाती है, जान भी दे सकती है। अब उनका वो अट्रैक्शन, बोले हम अब आज से आँख के सामने से चले जाओ, हमें बात नहीं करना है तुमसे। अब राम जी जब वहाँ लेडीज थी, अंदर स्त्रियां थीं, जब राम जी चले गए तो इससे शमशान घाट हो गया हो। जो अयोध्या भरी पूरी थी, it was a cremation ground. जहाँ भगवान नहीं होंगे ऐसे ही होगा। और वहाँ आपस में जो लोग रह गए थे क्या बात करते हैं, थर्ड श्लोक देखो नेक्स्ट चैप्टर का, हाँ फोर्टी वन चैप्टर, फोर्टी एक चत्वारिंश, थर्ड श्लोक। थर्ड के पहले भी देख लेते हैं। यो गति शरणम चासीत स नातः क्वनु गच्छति। देख रहे हैं हम कि वही हमारी गति है, वही हमारे नाथ हैं, वो कहाँ चले गए, मेरी जान चली गई। और थर्ड तो आप अंडरलाइन कर लो, न क्रुध्यति अभिशतस्तोपि क्रोधा क्रोधनीयानि वर्जयन् क्रुद्धान प्रसादयन् सर्वान समदुःखः क्व गच्छति। बोले वो कहाँ गए मेरे, मेरे भगवान, कौन कहाँ गया? कि जो लोग उन पे क्रोध करते थे उन पे वो क्रोध नहीं करते थे। न क्रुद्ध, न क्रुध्यति अभिशप्तोसी। जब उनके ऊपर कोई बुरा बोलता था, हमने बोला था ना ये एक प्रोवोकेबल नहीं थे, फटाक से जवाब नहीं देते थे। जो लोग अंदर गहरे में रहते हैं ना, तो उनको ऊपर आने में टाइम लगता है, और जो लोग ऊपर ही फड़फड़ाते रहते हैं वो फटाक से कुछ कर देते हैं। बोलिए किसने रखा घड़ी यहाँ पे, क्यों रखा तुमने? नहीं हमने नहीं रखा घड़ी। फिर किसने रखा, हमको क्या पता, हमको ब्लेम करते रहते हैं किसने रखा, ऐसे क्यों रखा, सीधे रखो, हमने नहीं रखा ना, बता रहे हैं आपको। ऐसे हम लोग बोलते हैं क्योंकि ऊपर ही ऊपर हैं। सुखी मीन जहां नीर अगाधा, जिमी हरि शरण न एको बाधा। अंदर होते तो सोच लेते कि उसी बात को सोच के बोलते सॉरी।
Before talking create a channel of talking. Sorry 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 sorry, ठीक है ठीक है, सुनिए, सॉरी, नहीं ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन हमने घड़ी नहीं रखा। हम लोग तो तुरंत सही, हम लोग इम्पेशेंट हैं बताने के लिए हम कितने अच्छे थे हमको। अब जब कई बार ऐसा कोई रिस्पांस देता है, उसको लेके एक फियर आ जाता है दिल में कि अच्छे से जवाब देगा ये, ये बहुत शार्प रिस्पांस देगा, संभाल के बोलो भैया इससे। <laughs> ये जो है ये परक्यूपाइन है, न क्रुध्यति अभिशप्तों से। परक्यूपाइन जो होता है ना, हाँ जानते हो क्या हो, शेर और डरते हैं उससे, वो स्पाइक्स उसमें होती है, ऐसा नहीं कि वो स्पाइक्स छोड़ देता है ऐसे, हाँ स्पाइक्स ऐसे मार देता है। जब कोई उसके पास आएगा तो ये लोग तो बेवकूफ होते हैं शेर वगैरह, तो इसके पास हमने पूरा पूरा शरीर उनका उसके कील से भर जाता है, वो छटपटाते रहते हैं। सारे जानवर में भगवान ने एक चीज हटा दी, उसका नाम है हाथ। तो कुछ नहीं हटा सकते। अगर उनके यहाँ पे एक कीड़ा आ गया तो कहीं दीवार ढूंढेंगे, कहीं ऐसे ऐसे कर सकते, लेकिन उसको पिक, ऐसे पिक नहीं कर सकते कि उनके अंदर वो जो होता है चला जाता है। हाँ, उसको निकाल दें ऐसे करके, या सींग फंस गई तो निकाल दें। अब वो ऐसे ही फंसी रहती है, वो फंसी की फंसी रहती है। पेड़ के पास जाके ऐसे करते हैं तो और दर्द होता है। तो वैसे कुछ लोग परक्यूपाइन होते हैं। बोले आप हमारे लिए तो नहीं बोल रहे हैं। <clears throat> न क्रुध्यति अभिशप्तोसी क्रोधी क्रोधनियानी वर्जन क्रुद्धान प्रसादयन सर्वान। तीसरा श्लोक देखिएगा, क्रुद्धान जो लोग क्रोध में रहते हैं, हाँ, एंड वो क्या करते हैं, प्रसादयन, उनको वो शांत कर देते हैं। कुछ लोग पैसिफाइंग नेचर उनका होता है, कुछ लोग प्रवोकिंग नेचर होता है, सबको गुस्सा दिलाते हैं। कुछ लोग पैसिफाइंग होते हैं, प्रसादयन, उनको प्रसाद करने वाले, मतलब शांत करने वाले। वो राम कहाँ गए? ऐसे ही आपस में जब आदमी दूर होता है तो उसके गुण बहुत याद आते हैं, पास रह के गुण नहीं याद आते। दूर रहने के बाद हम ज़्यादा मिस करते हैं, एक एक चीज़ जो हम फॉर ग्रांटेड लेते थे वो ज़्यादा याद आता है। तो सब लोग याद कर रहे हैं और सब लोग दो लोग को गा-, गाली दे रहे हैं। एक तो यशो, अम, क्या नाम, कैकेयी को और राजा दशरथ, दोनों रेंज में हैं।
एनीवे उस पर हम फिर आएंगे। अब जो हाथी थे वो खाना नहीं खा रहे थे, घोड़े खाना नहीं खा रहे थे, सब लोग को, सब लोगों के अंदर वो एक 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 होप चला गया। जैसे हम लोग एक होप पे जीते हैं, अच्छा होगा कल मिलेंगे उनसे, देखते हैं कल का क्लास क्या होता है, देखते हैं कल। इससे आप आते हैं ना क्लास में, अगर आप अच्छे श्रोता हैं जो कि हैं, आप देखते हैं लगता है आज क्या है, let me सी कौन सा प्रिंसिपल है, इसके बाद और क्या लिखा है वाल्मीकि Ramayan में, हम भी पढ़ के आएंगे थोड़ा सा, हम भी देख के आएंगे। एक बार ये पूरा हो जाए तो हम अलग से फिर से पढ़ेंगे इसको, काफ़ी अच्छा लगा। किताब भी ले लिया है, रोज़ पढ़ेंगे एक दो पन्ना। अच्छा हाँ, श्लोक तो बहुत नहीं पढ़ेंगे, ट्रांसलेशन पढ़ लेंगे, लेकिन अच्छा लग रहा है, जो टिक लगाया है उसको जरूर देखेंगे एक बार। स्वामी जी ने कहा कि एक कॉपी बना लो, हम बना लेंगे, मोबाइल में ही बना लेंगे। हाँ, ऐसा नहीं कर सकते कि उसकी सब फोटो ले ले जहाँ जहाँ है, उसका उसका साथ कर लें बजाय इतना लिखने के। ये भी तो एक आइडिया है। है? ऐसा हो सकता है? हाँ, तो उसको फोटो करके ऐसे एक के बाद कॉपी पेस्ट करके ऐसे से बना सकते हैं। भैया हमें ये सब नहीं आता, हम बहुत कमज़ोर हैं उस एरिया में, लेकिन हम होते तो हम उसको लिखते। क्यों? लिखने में उस श्लोक से करीब और आ जाते हैं। एनीवे वो अलग वो है। अब कौशल्या जी बहुत दुखी हैं, परेशान हैं। उन्होंने कहा कि हमने पिछले जन्म में गाय का थन काटा होगा। जब आदमी ऐसा लिखा है। <laughs> ये है ये है फोर्टी थर्ड चैप्टर में ये सेवनटीन श्लोक है। निश्चय निस्संशयम मया मन्ने पुरा वीर कदरया पातु कामेशु वत्स। जब गाय का बछड़ा दूध पीने गया होगा तो हमने चूंकि काट दिया था इसलिए वो बछड़ा दूर हो गया होगा गाय से। जैसे वो गाय छटपटाती होगी दूध पिलाने के लिए, हम वैसे ही छटपटा रहे हैं आज राम को देखने के लिए, अपने ही बच्चे को हम नहीं देख पा रहे हैं। <clears throat> इस तरह से वो सब आपस में आपस में उन लोग बातचीत कर रहे थे। अब सुमन जी से भगवान इन लोग पहुंच गए। सुमन जी से कहा, भाई आप जो है जाने का प्रोग्राम बनाइए। वो कहे थोड़ी देर और रुक जाते हैं, एक आध दिन। इनके साथ ढेर सारे लोग आ गए। किनके साथ? राम जी के साथ। ये बोले हम भी वन चलेंगे आपके साथ, हम भी चौदह साल रहेंगे, ऐसी कौन सी बात है, क्या हम नहीं रह सकते क्या, हम भी फल फूल खा लेंगे? भाई जो अगर आप फल फूल खाएंगे, कंद मूल फल, तो हम लोग भी वही खा लेंगे जो आप खाते हैं।
हट, हम थोड़ी ना रहेंगे ऐसे, हम नहीं रहेंगे घर वर में। भगवान ने कहा नहीं, वनवास हमको मिला है, आप लोग आराम से रहे। बोले कैसे आराम से रहें, हम जब आपके भक्त हैं तो आपकी तरह रहेंगे, आपके साथ हम नहीं छोड़ सकते। बहुत समझाया भगवान ने, नहीं माने वो लोग। उनका प्यार ऐसा था। देखो ये है फोर्टी फिफ्थ चैप्टर, पंचचत्वारिंशः लिखा है पहला श्लोक, अनुरक्ता महात्मानम मिल गया, रामम सत्य पराक्रमम अनुजगमुह। अनुजगमुह मतलब पीछे पीछे जाना। पर्यांतम तम वनवासाय मानवा। इन लोग गए, इन लोग भी उनके साथ गए। बोले हम भी साथ रहेंगे, हम, हम कोई आपको तंग वंग नहीं करेंगे, लेकिन हम जो है आपके साथ ही रहेंगे, आपके साथ चलेंगे, आपके साथ बैठेंगे, बोलेंगे, और हमें कोई समस्या ऐसी नहीं है कि हम आपके साथ, हमें घर वर नहीं चाहिए, हम आपके साथ ही रहेंगे, आपके साथ हम, आपके साथ हम व्यवहार करेंगे, देखेंगे कि आप कैसे रहते हैं। और ऐसा तो बोल दिया उन्होंने, लेकिन एक गड़बड़ी हो गई। शाम को जब सोने का टाइम हुआ तो इन लोग सो गए। भगवान सुबह उठे, कहा सुमंत हम लोग चल देते हैं ये सबको छोड़ के, और रथ ऐसा चलाना घुमा फिरा के कि उसको ट्रैक न कर पाए। इन लोग जब सुबह उठे, इन्होंने बोले तो राम जी चले गए हमारे सामने से। बड़े दुखी हुए, बड़े परेशान हुए कि देखो हम लोग कैसे हैं, हम लोग सो ही रहे थे, हम लोग के साथ ऐसा हो गया, हम लोग के साथ ऐसा हो गया, हम लोग कैसे ऐसे कैसे रहेंगे, हम लोग क्या करें। देखो ये है फोर्टी सेवेंथ चैप्टर में है कि जब उठे वो, आपको दिखा दे कहाँ पे है कि छोड़ दे, दिखा देते हैं, चलिए दिखा देते हैं। इसके पहले थर्टी फोर्टी सिक्स चैप्टर में तो तीस, तीसवां श्लोक है, मोहनार्थम तु पौराणाम सूतम राम अब्रवीद्वचः उदंग मुख प्रयाहि त्वम रथम आरुह्य सारथे मुहूर्तम त्वरितम गत्वा निवर्तय रथम पुनः यथा न विदु विद्यु पौरा माम तथा कुरु समाहित। बोले ऐसा चलाओ कि कोई पीछे ना चल सके हमारे। ये लोग सो गए। सोने के बाद जब उठे तो 47 चैप्टर में देखो सप्त चत्वारिंशा ते विषाद आर्त वदना, हाँ राम बोले राम लक्ष्मण तीनों चल दिए। कृपणा करुणा वाचो बोलते हैं धिगस्तु खलु निद्राम, धिक्कार है हमारी निद्रा पे। ध्यान देना आप, ध्यान दीजिएगा। बोले भगवान के साथ वही रह सकता है जिसको भगवान के अलावा कुछ अच्छा लगे। सोना भी अच्छा नहीं लगता भक्तों को, और अगर सच में प्यार होता है तो भगवान के सोने के पहले वो जाग जाते हैं।
<laughs> ये प्यार का रास्ता कठिन है थोड़ा सा, इसमें दो चीज अच्छी नहीं लगती। प्रेम गली अति साकरी जामे दो न समाए। ये नींद भी अच्छी लगे और राम भी अच्छे लगे। लक्ष्मण जी तो सोते ही नहीं थे। अब उन लोग सब खाली हो गए, इन लोग ऐसे बैठे हुए थे। बोले अब क्या करा जाए? बोले वापस चलो, और क्या करें। किसी ने कहा कि नहीं हम जहर खा लेंगे। हम बोले तुम जहर खा के करोगे क्या? तुम ये सब कर लोगे। लगता उस समय जहर खाने की काफी ट्रेडिशन था। तो, तो बोले तुम करोगे क्या? फांसी वासी नहीं था, हैंग वैंग नहीं, कोई ऐसा नहीं लिखा है किसी ने हैंग वैंग किया अपने आप को, सुसाइड वगैरह कोई ऐसा नहीं करता था। बोले राम जी चले गए। <laughs> अनन्यता न होना तो ये, आदमी, यही बात हमने दशरथ जी के बारे में बोली थी सुबह। राम जी से प्रेम बहुत था, लेकिन वन रन से सब गला एक जगह इस सब लोग अपनी आसक्ति से मारे गए, और इसीलिए यहां पे भी इनको नींद से आसक्ति हो गई। जब प्यार बहुत होता है, ध्यान से सुनिएगा, प्रियतम का संकल्प हमारा संकल्प होता है। भगवान राम के साथ चलने की वो होती तो उनके जागने पे हम जाग गए होते। इनको लगा अपने को नि-, काफी निंदा किया इन लोगों ने अपनी, और फिर जो है इन लोग मुंह लटका के वापस आ गए खाली हाथ। <laughs> गीता में इसीलिए गीता, भागवत, Ramayan सब जगह एक अनन्य शब्द कई बार आया है। अनन्य मतलब सुख का एक ही स्थान, सुरक्षा का एक ही स्थान। अनन्याश्चिंतयन्तो माम अनन्य चेता सततम, ऐसा कई कई बार आया है। कई चीज आदमी नहीं अलर्ट नहीं हो पाता। You are not available for one. बड़ी चीज तभी पकड़ में आती है जब कुछ और मत पकड़ो। जब भी हाथ में हम दो चीज पकड़ लेते हैं तो दोनों भी पकड़ ढीली हो जाती है। पकड़ दृढ़ होने के लिए एक ही पकड़ होती है। अब जो है इन लोग वापस आ गए, क्या करा जाए अब? <laughs> क्या करा जाए? हम्म, हम लोग के पास कई ऑप्शंस होते हैं सुख के, कई चैनल सुख के हैं। जितने ज्यादा सुख के हमने स्रोत बाहर खोले हुए हैं, उतनी कम आपका भाव रहेगा अंदर।
कहीं पे सबसे प्यार करना चाहिए, जो काम है करना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि इससे हमको कोई सुख उख मिलेगा। जितनी जल्दी ये भ्रम टूट जाए उतना अच्छा है। सुख तो हमारी साधना में ही है, बस सुख तो हमारे भगवान में ही है, बाकी सब तो दुखी है उसमें। लेटर और सूनर हमें अच्छे से दुख मिलेगा। इन लोग को नींद में सुख मिल गया, भगवान छूट गए। <clears throat> आगे चलें कहिए तो, तो हाँ आगे चलते हैं। हाँ। <clears throat> फिर वो लोग बोलते हैं, सत्रहवां श्लोक देखो, सत्रहवां श्लोक 48 चैप्टर का, 48 चैप्टर का सत्रहवां श्लोक बोलो। अब सारी पत्नियां, सारी जो स्त्रियां बोलती हैं, एक अच्छी अच्छा श्लोक आ रहा है, सत्रहवां श्लोक, 17 श्लोक ऑफ 48 चैप्टर, सत्रहवां। पादछाया सुखम भर्तुः तादृशस्य महात्मना सही नाथो जनस्यास्य स गति सब परायणम। देखो वाल्मीकि Ramayan में भक्ति कैसे आई है। कभी कभी लोग बोलते हैं भक्ति नहीं है, अरे तुम पढ़ते लिखते तो हो नहीं, मन में कुछ भी बोलते रहते। पाद छाया सुखम भर्तु, जो भर्तु मतलब जो हमारे भगवान हैं उनके पैरों की छाया, हाँ वहीं पे सुख है। कितना अच्छा शब्द है, पाद छाया सुखम भर्तु तादृशस्य महात्मना। भगवान के पास ही सुख है, कहाँ बाकी, बाकी क्या है? बाकी तो एक्सपेक्टेशन होगी, चिंता होगी, डर होगी, घबराहट होगी। कोई चीज बता दो, anxiety free, problem free family बता दो, प्रॉब्लम फ्री फैमिली। किसी का परिवार ऐसा हो जो प्रॉब्लम फ्री ना हो, आप बता दो। <clears throat> आपको पता है, प्रॉब्लम फ्री हस्बैंड बता दो। आप हस्बैंड वाइफ के पीछे क्यों पड़े? अच्छा वाइफ, प्रॉब्लम फ्री वाइफ बता दो। नहीं, वाइफ के लिए हस्बैंड, हस्बैंड के लिए वाइफ। प्रॉब्लम फ्री चिल्ड्रन बता दो। नहीं हमारा बच्चा बहुत ही अच्छा है, अच्छा हो चाहे ना हो, उससे एंजाइटी चिंता तो निकलेगी। प्रॉब्लम फ्री घर बता दो। कभी प्लम्बिंग प्रॉब्लम, कभी इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम, ताला बंद किए तो घर में गए, देखा पानी भरा है, टैप टूट गया, अब बुला रहे हैं तब से वो नहीं आ रहा है, हम ही झाड़ू लेके ऐसे ऐसे कर रहे हैं।
प्रॉब्लम फ्री कार बता दो, प्रॉब्लम फ्री बॉडी बता दो कि हमारा शरीर हर समय बहुत अच्छा रहता है, योग फोक करते रहते हैं, Yoga, योग नहीं Yoga, हाँ, अनुलोम विलोम ये सब करते रहते हैं। आप जितना कर लो ये सब, आप जितना करो, हम कोई मजाक नहीं कर रहे हैं कपालभाति का, क्योंकि हम भी करते थे, लेकिन शरीर की रोग नहीं जाएंगे। ऐसा होगा कि किसी दिन नींद नहीं आएगी, ऐसा होगा किसी दिन नींद ज्यादा आएगी। ये तो आप जगत में सब चीज के साथ भगवान ने जैसे नमक डाल देते हैं सब सब्जी दाल में, सब में थोड़ा दुख, थोड़ा डर, थोड़ी चिंता, घबराहट डाल दिया है और फिर आपको दिया गया है। उसके साथ वो भी आएगा साथ में। There is nothing called very happy marriage, हो ही नहीं सकता। क्यों? उसके साथ कुछ दुख आएगा। अच्छा, जितना अच्छा पति हो, पति में समस्या या जितनी अच्छी पत्नी हो, क्योंकि सारा पैकेज है दोनों साइड का। और कोई पति ऐसा नहीं हो सकता कि मूड हर समय ठीक ही रहे, पत्नी का मूड ठीक ही रहे, ऐसा नहीं हो सकता भाई। उनका दिमाग गड़बड़ होता है, बीच में गर्म ठंडा होता रहता है। या हमारे ही मन हर समय ठीक रहे, भाई हमारे ही नहीं ठीक है तो, तो उनका कैसे ठीक रहेगा? इतना वो तो हम तो सत्संग सुनने के बाद नहीं ठीक हो पाता, वो तो सत्संगों नहीं सुनते। आप क्यों उम्मीद करते हो? आप एक चीज बता दो, कोई प्रॉब्लम फ्री फ्रेंड हो, अब आप फोन नहीं लगा रहे हैं, यहाँ क्यों बोलते तुम तो भूल गए हमको, हमारी बर्थडे थी परसों, तुमने विश ही नहीं किया। अरे लेकिन यहाँ समय नहीं है, समय के तो चार चार क्लास हमने शेड्यूल फोटो करके भेज दिया कि देखो इतना टाइट शेड्यूल है हमारा। वो बोले कि हमने अपने बॉस को यहाँ का शेड्यूल भेज दिया। अरुण बोले आप खुद ही देख लीजिए, जब मीटिंग इसी के बीच में करिएगा। हर चीज के साथ आप हमको बता दो एक चीज जहां पे दुख ना हो। स्टार्टिंग मोबाइल आज काम, इंटरनेट काम ही नहीं कर रहा है, खुल वो ओपन ही नहीं हो रहा है मोबाइल, पता नहीं क्या हो गया, रीस्टार्ट हो रहा है बार बार।
फंस गया कहीं पे, वो क्रैक हो गया, स्क्रीन उसकी गिर गई। एक एक चीज के साथ प्रॉब्लम है, एंजाइटी है, डर है, घबराहट है। हाँ तो बोलिए, <laughs> सुख मिलेगा थोड़ी देर के लिए, हम नहीं बोलते कि सुख नहीं मिलेगा, लेकिन उसके साथ अच्छे से दुख मिलेगा। दो मिनट का सुख, सालों का दुख, ये इक्वेशन है। यहां कुछ भी नहीं है। पाद छाया सुखम भरतु, देख रहे हैं आप, उनके चरण में ही एक भगवान है जहां पे आपको कोई समस्या है, नाम जप से कोई एंजाइटी नहीं होती। हम्म, इस भगवान के स्मरण में कोई डर नहीं लगेगा। उस, वो नोबडी कैन स्नैच दैट भगवान स्मरण। हमारा पाठ, हमारी पूजा कोई छीन नहीं सकता है, वो अंतरंग चीज है। तो मार के शरीर खत्म कर दोगे ना, अगले जन्म में हम फिर वही नाम लेंगे, हमारा वो नाम नहीं जाएगा, हमारा ध्यान नहीं जाएगा, हम छोड़ेंगे थोड़े ना उसको। सही नाथो जनस्यास्य स गति स परायणम। अब उन्होंने याद किया तीसवें श्लोक, सारी स्त्रियां याद कर रही हैं। पूर्वाभाषी मधुरः, ये फिर ये अब ऑलरेडी पूर्वाभाषी आ चुका है पहले भी, पूर्वा मिल गया। मधुरः, ही वाज थर्टीएथ श्लोक, तीसवां, तीसवां श्लोक वही चैप्टर है। सत्यवादी महाबलः सौम्यश्च, सौम्यश्च मतलब प्लीजिंग डेमनर है, प्लीजिंग डेमनर बहुत अच्छा है, सोम की तरह है। सर्वलोकस्य चंद्रवत प्रिय दर्शना, जैसे पूर्णिमा का चांद आता है ना तो आप सबको दिखाते हो, देखो चांद देखो, जो कहीं बिजी है उसको भी, ए, सुनो चंद्रमा देखो, हाँ हाँ देख रहे हैं, ठीक है, भले बहुत अच्छा लग रहा है ना, मतलब अकेले देख के संतोष नहीं, दूसरे को जरूर दिखाना है। तो चंद्रवत प्रिय दर्शना, कितनी अच्छी बात है, ये लिखा है। अब उसके बाद भगवान राम अपने आगे बढ़ते गए और आगे बढ़ते बढ़ते फिर जो है ये गु-, गुह से मिले, गुहा जो निषाद था ना, निषाद राज, उससे मिलते हैं। श्रृंगवेरपुर पहुंच गए। श्रृंगवेरपुर ये, ये कौन सा अध्याय है? हाँ, फिफ्टियथ, फिफ्टियथ, फिफ्टियथ चैप्टर, पचासवां, पचासवां देखो, थर्टी थर्ड श्लोक देखो। तत्र राजा गुहो नाम रामस्यात्मसमः सखा निषाद जात्यो बलवान स्थपित स्थपतिश्चेति विश्रुतः। मिल गया ना, वही, वही जो है वहां राजा था।
थर्टी थर्टी थर्ड श्लोक है, तैतीसवां। और कौन से? रा, रामस्य आत्मसम सखा। क्या बढ़िया है। उन्होंने कही हमारा ही है, हमारी तरह है। कहाँ राम कहाँ ये, जाति के शूद्र थे इन लोग। हाँ, छोटा मोटा राज था इन लोग का। गले उसको लगा लेते हैं, हम्म, गले लगा लिया है। छत्तीसवां देखो, तम आर्त संपरिष्वज्य, संपरिष्वज मतलब गले लगा लेना। ये राम जी हैं, कैसा प्यार है। सम पीपल ऊज लव, कुछ लोग ऐसे होते हैं ऊज लव, और उनका हमेशा ही रहता है। कुछ लोग काफी एक्साइटमेंट में गले लगा लेते हैं, जैसे शादी वादी में जाओ सब एक्साइटेड रहते हैं, वाह तुरंत गले लगा लेंगे, घर में बातें नहीं करेंगे, इतने एक्साइटेड, सुपर एक सुपर है, वो हाइपर हो जाते हैं शादी में जाके। वहाँ की म्यूजिक ये सब ऊट पटांग चीज देख कर सब एकदम ऐसे ऐसे करके सब एक दूसरे, बाहर कुछ बातें नहीं करेंगे। तो तम आर्तः संपरिष्वज्य, संपरिष्वज में दोनों हाथ से अच्छे से गले लगाया, ये नहीं कैसे बस ऐसे ऐसे कर दिया। सो संपरिष्वज्य, उन्होंने अच्छे से गले लगाया। क्यों? क्योंकि उसको कोई इतने, दशरथ जी बहुत छोटे थे, इन लोग कभी आते नहीं थे डर के मारे। कोई बड़ा है उसको ऐसा होना चाहिए कि छोटे का संकोच खत्म हो जाए, यही बड़े की बड़ाई होती है। और छोटे की छुटाई ये होती है कि वो संकोच खत्म करने के बाद भी उसके मन में उनकी बड़ाई और बढ़ जाए। He is emotionally great. Dasharath ji और राम जी में ही अंतर था। दशरथ जी का राज था, it was a political administration, और राम जी का it was emotional administration. Ram राज पहले दिल में बना, उन्होंने पूरे India में अपना राज बना दिया चौदह साल में, बाद में आएगा राम राज। He ruled more in the hearts. तो जो पूरी कम्युनिटी थी निषादों की, वो सब आगे उन्होंने देखा। और यहीं पे वो केवट आया था, जिसका विवरण नहीं है, दूसरी Ramayan में है। मांगी नाव न केवट आया, ये सब हुआ। उसने कहा हम आपके लिए क्या करें, उसने चावल वाल बनाया। भगवान ने कहा भाई हमारी माता जी ने फल फूल ही बोला है, ग्रेन्स नहीं बोला है, हम चावल नहीं खा सकते, हमारे लिए सब मना है, नमक चावल दाल, हम तीन चीज फल फूल और मूल, हमें इसी पे रहना है चौदह साल।
मूल, मूल मतलब जैसे मूली है, रूट्स, रूट्स है, शकरकंद इस तरह की कोई चीज़ है, हम वही खा सकते हैं, हम और कुछ नहीं खा सकते। ऐसा देखा जब तो निषाद राज कोने में चला गया, ऐसे करके रोने लगा। और जब देखा कि दोनों सो रहे हैं जमीन पे हाथ ऐसे करके, लक्ष्मण जी ऐसे बैठे थे धनुष लेके, तो कहा ये क्या हो रहा है? लक्ष्मण जी ने कहा यही है, यही राम है, यही इनका, यही इनकी बात है, हम उनके बारे में क्या बोलें। कहाँ तो इतने बड़े बिस्तर पे सोते थे और कहाँ ऐसे ही सो रहे हैं, कहाँ तो इतना अच्छा भोजन करते थे, कहाँ आज हाथ में खा रहे हैं, हम हम क्या बोले, लेकिन उनकी मुस्कुराहट देखो। तो ये सब हुआ। ये निषाद राज ने बोला, बोले हम लोग सोएंगे नहीं, हम लोग फिर रात भर दोनों बात करते रहे। और लक्ष्मण गीता यहीं बताया निषाद राज को लक्ष्मण जी ने। वहाँ लक्ष्मण जी का बहुत रेयर जगह ज्ञानी स्वरूप आया है, जहाँ पे उन्होंने ज्ञान की बात किया है। रामचरितमानस में वो आता है। <clears throat> इसमें और बातें हुई हैं एग्जैक्टली वो हम लोग बाद में कभी देखेंगे। अब उसके बाद जब जागे तो तुरंत वो गए राम जी, जटा बनाया आज। एक दूध होता है पेड़ के छाल से निकला हुआ, हाँ बड़ का जो पेड़ होता है उससे जटा बनाया। जैसे ही जटा देखा, सुमन जी की आंख में आंसू छलछला गए। बोले देखो आप अब जाओ, आप जाओ और वहाँ पिताजी को हमारा प्रणाम बोलना और भरत से बोलना कि सारी माताओं के साथ समान व्यवहार करें। भरत से बोलना कि, कि अब जो है सबको प्रसन्न रखें और वो राजा बनेंगे। अब सुमन जी तो जाने जा ही नहीं रहे थे, बोले हम भी आपके साथ चलें। बोले तुम ही तो हो, आप ही तो हैं जिनके कारण कुछ सहारा है राजा को, आपको वेट कर रहे होंगे। अगर आप हमारे साथ चलोगे तो केकई को लगेगा कि कभी आ न जाएं फिर से, इसलिए उनको बार बार बोला कि आप जो है जाइए और जाके हमारा समाचार दीजिए, कुछ अच्छी बात आप बताइए। ये चल दिए। कौन? सुमन जी। देखो इन लोग का बहुत डिफिकल्ट है छोड़ना, लेकिन इन लोग सब बात मान लेते हैं। सीता जी गंगा जी के पास गईं और गंगा जी से बोली कि आप हम चौदह साल के बाद आएंगे, फिर हम आपकी पूजा करेंगे, हमारा चौदह साल बहुत अच्छा हो और हम एक लाख गाय देंगे दान में आने के बाद। एक लाख गाय, ये नहीं कि एक दो गाय नहीं, एक लाख गाय। अच्छा हाँ। फिर एक दिन राम जी लक्ष्मण, देखो बात यही होती है कि हर आदमी का रोल होता है।
लक्ष्मण जी के साथ बैठे थे। लक्ष्मण जी ने कहा एक बहुत गलत बात हुई। लक्ष्मण जी कैकेयी से थोड़ा सा नाराज थे। देखो कि एक बात आपको शायद ध्यान में चली हुई, अगर दशरथ जी की आसक्ति नहीं होती कैकेयी पे, हाँ मान लीजिए, मान लीजिए कभी ऐसा होता तो दो इफेक्ट होता, या तो रात में जाते नहीं, नंबर एक, जाते तो बिगड़ने पे पैम्पर नहीं करते, जिससे आसक्ति होती है ना, उस आदमी उस, उसका, उसका दुख नहीं देख पाता, एकदम पगला सा जाता है। कुछ भी बोलो हम कर देंगे, ये सब नहीं बोलते। अगर वो बोलते कि आप वरदान दीजिए तो कहते कि भाई देखो कल बड़ा क्रूशियल डे है, बाद में बात करेंगे, डिले हो जाएगा, बाद में बात करेंगे। हाँ, और तुम्हें रोना हो रो, चीख, चीखना हो चीखो, चिल्लाना हो चिल्लाओ, हम वरदान का प्रॉमिस अभी नहीं कर रहे हैं। दशरथ जी से एक बात जान लीजिए, कभी किसी से प्रॉमिस मत करिए तुम्हारे लिए हम कुछ भी करेंगे, और किसी से मत बोलिए कुछ मांग लो, उसी से बोलिए जब आप श्योर हो कि नहीं मांगेगा। कभी कभी हम एक्साइटेड हो के सुपर एक्साइटेड हो कि सब सब कुछ मांग लो, तुम्हारे लिए कुछ भी कर देंगे। No need to pamper anybody, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है दुलार की, कोई बच्चे नहीं है कि कई वाज not a baby. बच्चे के लिए दुलार ठीक है, वो बेबी नहीं थी, जरूरत नहीं थी इतना, कुछ भी करो, एक नहीं दो नहीं चार मांगो, ये क्या तुम बेकार की बात कर रहे हो। आप बात मानेंगे नहीं। जितने लोगों को दुख हुआ है, एक ये चाहे केकई को दुख हुआ, आसक्ति भरत जी के, भरत जी जो डांट लगाने वाले हैं अभी आएंगे और जिंदगी भर बातें नहीं करेंगे, उनको आसक्ति से, दशरथ जी को आसक्ति से, दुर्योधन की जो दुर्गति हुई लैंड के प्रति आसक्ति थी। I mean you are a slave. अच्छा है कि एक रूखी सूखी खा के पड़े रहो कहीं पे, रादर देन कि तुम महल में रहो हजारों चीजों के बीच में और किसी के पास कुत्ते की पूंछ की तरह पीछे पीछे भागते रहो। फोन नहीं किया तुमने, दो दिन हो गए, नहीं हम बहुत बिजी थे। अरे क्या, हम तो, हम तो है नहीं तुम्हारे लिए कुछ, हम बिजी थे ना, ठीक है, हम ही खाली हैं, तुम बिजी हो। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं कि आप खाली हैं, हम जस्ट बता रहे हैं बिजी थे। नहीं ठीक है, हमको पता है, हमको पता है कि हम तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। नहीं भाई mummy, it's too much, what too much. अच्छा अच्छा हम रखते हैं, बात बाद में करेंगे। हम्म।
तुम्हें फोन करना हो करो, ना करना हो ना करो, हमें कुछ फर्क वर्क नहीं पड़ता है। दुनिया में एक दो गोल्डन रूल बता देते हैं, किसी से रोज रोज बात करने की ना आदत अपनी डालिए ना उसकी डलवाइए। वीडियो कॉल कर लें, कोई जरूरत नहीं है, हम बाथरूम में हैं। कुछ लोग डायरेक्टली वीडियो कॉल करते हैं, वो पूछते भी नहीं कि वीडियो कॉल करें कि ना करें। डिसेंसी है क्या, पूछ लीजिए कि हम वीडियो कॉल कर सकते हैं क्या। अब बार बार वो वीडियो कॉल करेगा, फिर जिंदगी भर वीडियो कॉल के लिए नहीं करोगे तो बोले आप, आपका मन ही नहीं है। हम स्वतंत्र हैं, हमें नहीं चाहिए किसी का सुख। क्यों? हमारा भजन बहुत है, हम जप कर लेंगे, पूजा कर लेंगे, सत्संग सुन लेंगे, हम अपने बहुत मस्त हैं यार। तुम्हें जैसे रहना हो रहो, बात करना करो, ना करना हो ना करो, मिले मिले, न मिले न मिले, हम बहुत प्रसन्न हैं। जिसके पास राम जैसा पुत्र, उसको के कहे की क्या जरूरत थी, न जाते। इतना बड़ा गड़बड़ी हो गई वहां पे। लक्ष्मण जी तो बहुत ही नाराज इस बात से हो गए। अब उनके पास दो ऑप्शन था, या तो सीधे सीधे क्या कहे बोलते हम नहीं भेजेंगे राम को, दूस-, दूसरा ऑप्शन दोनों को जेल में डाल देते। अब दोनों में फंस गए वो। फंसना मतलब जानते हैं ना, हाँ, बोले अरे हम वहां थे, वो हम उसके साथ फंस गए। क्या? अरे एक घंटे बात करा, फंस गया यार। क्यों? आप नहीं करना तो भी बात करता जा रहा था, इसलिए फंस गए। जो चीज नहीं चाहते हुए करना पड़े उसको बोलते हैं फंस जाना। दो घंटा ले लिया हमारा, फंस गए। फंस गए मतलब आप भी तो बात कर रहे थे, अरे कर तो रहे, मन नहीं था अंदर से, लेकिन बोलते जा रहा था वो। हम जब बोले चले, बोले बस दो मिनट, बोलते जा रहा था, हम क्या करें, दो घंटे फंसे रहे उसके साथ। जो काम करने का मन ना हो तो भी आपको करना पड़े अपनी वासना के कारण, उसको बोलते हैं फंस गए। <laughs> दशरथ जी फंस गए, उनके पास ऑप्शन नहीं था, या तो फिर अपनी बात खत्म करते, या तो शुरू, शुरू में गड़बड़ी करके फिर आप फंस गए। शुरू में ही अगर मा-, नहीं जाते तो फंसते ही नहीं। तो क्यों आगे ऐसा कुछ कारण बनाओ कि हम इतनी एम्बैरेसिंग सिचुएशन में आए, हम क्यों अपने आप को किसी जाल में डालें। शुरू से ही बात उनको सोचनी चाहिए थी कि केकई पता नहीं क्या कर दे, हम राम जी के साथ रहेंगे।
ठीक है ना? ये ये बात जानते हैं कौन कह रहा है? राम जी और लक्ष्मण जी बात कर रहे हैं आपस में। एक चैप्टर है, उन लोग आपस में बात कर रहे हैं कि देखो एक विषय की आसक्ति से कितना बड़ा नुकसान हो गया, और अपने अंदर भी रामराज नहीं आएगा जब तक कि कई जिंदा है। याद रखना कि कई क्रिया शक्ति है, प्रॉम्प्टेड बाय लोभ एंड सपोर्टेड बाय भेद बुद्धि। कहां से रामराज आएगा? अब इन लोग आगे बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, बढ़ते रहे। <laughs> सुमन जी गए, सुमन जी दिन में पहुंच गए श्रृंगवेरपुर से कहाँ? अयोध्या। तो जब पहुंचे दिन का समय था, उन्होंने उन्होंने घोड़े को एक साइड में रख के कहीं छुप गए। उनको लगा दिन में जाएंगे, देखने लायक तो है नहीं, सब लोग रोएंगे तो हम भी रात में चुपके से जाएंगे। जब शाम हो गई तो गए, फिर भी लोगों ने देख ही लिया, न कोई प्रणाम कर रहा है, न कोई बात कर रहा है एक दूसरे से, न कहीं स्वाहा की आवाज़ आ रही है, न कहीं घंटी बज रही है, न आरती हो रही है, न ब्राह्मण लोग बैठे हुए हैं, बस कहीं पे सुबकी की आवाज़ आ रही है, कहीं पे रोने की आवाज़ आ रही है, कहीं पे डेड साइलेंस, बोला ना एक डेड साइलेंस होता है, एक डेड साइलेंस सा था। फिर उसके बाद वो गए, सीधे गए उनके पास, दशरथ जी के पास। लेकिन दशरथ जी का कैरेक्टर ये वाला बड़ा बढ़िया है। ये देखो अष्ट पंचाशत अध्याय, 58, 58 चैप्टर, फोर्थ श्लोक, चौथा श्लोक। अब जब ये गए तो अपने आप को कहीं आगे के लिए आप सोच लेना कभी से कि हमारे इस आदत से, इस अटैचमेंट से आगे कोई दुख आएगा क्या? आगे के दुख के लिए आप अभी से उसका कारण हटाओ, भले ही बहुत मुश्किल लगे, मुश्किल लगे तो लगे, लेकिन हम किसी अटैचमेंट में हम नहीं रहेंगे। हम खूब प्यार करेंगे, लेकिन हम, हम ऐसे फंसेंगे नहीं। अब दशरथ जी चौथा श्लोक मिल गया। राजा तो रजसा सूतम ध्वस्तांगम समुपस्थितम अश्रुपूर्ण मुखम दीनम उवाच परमार्थवत। अब ये गए इनके, इनके पास। अब ये जो है कि कई के पास नहीं थे, कौशल्या जी के पास थे। कौन? ये भगवान का ही खेल है। <laughs> जिसको आप निगलेक्ट करते थे, छोटा समझते थे ना, कभी कभी वही बड़ा बनता है। और जिसको आप बहुत ऊंचा बनाते थे ना, भगवान दिखाते हैं ठिंगा, ये कुछ भी नहीं निकला, इससे कुछ काम नहीं आया। इसीलिए कभी किसी का तिरस्कार नहीं करना चाहिए, जो पता नहीं कब कब इसी की जरूरत पड़ेगी आपको। हम्म, अब वो गए, अब ये पूरा शरीर पे, चेहरे पे उनकी धूल थी और आंसू था और लाल, ये पूरा पोर्शन लाल हो गया था, रूखा सूखा मुंह था। अरे सुमंत अकेले आए हो? क्व तु वत्स्यति धर्मात्मा, पंद्रह फिफ्थ श्लोक। बोले एक बात बताओ, जो राम है वो कहाँ रह रहा है? अब तो कमरा तो नहीं है, कहीं पे वृक्ष के नीचे होंगे। वृक्ष मूलम उपाश्रिता सो अत्यंत सुखिता सूता किम अशिष्यति राघव। एक बोलो, खाया था कुछ रात में? किम अशिष्यति, कुछ खाया था? पांच दिन हो गए, क्या खाएंगे? अशिष्यति मतलब क्या खाएंगे आगे, क्या खाएंगे आगे? हाँ, इतने दिन तक तो इतने सुख में रहे। दुखस्य अनुचितो दुखम सुमंत्र शयनोचिता। बोले एक बात बताओ, हाँ, दुखस्य अनुचिता, उनको ऐसा दुख नहीं मिलना चाहिए। अगर हम पैदा नहीं होते तो शायद राम ऐसे नहीं होते। हम राम को दुख देने के लिए ही पैदा हुए थे। दुखम सुमंत्र कैसे सोए राम? हाँ, भूमि पालात्मजो भूमौ शेते, जमीन पे सोए होंगे। भूमौ शेते कथम अनाथवत, और तो कोई साथ था नहीं ना, यहां तो भीड़ रहती थी। यम यम यांतम अनुयांति स्म पदाति रथ कुंजरा। सातवां श्लोक है शायद, हाँ सातवां ही है। पहले तो उनके साथ हाथी घोड़ा चलते थे, अब वो पैदल जा रहे होंगे। स वत्स्यति कथम रामो, अकेले कैसे राम रहते हैं? सुनो एक बात बताओ, सीता कैसी है?
व्याले ही मृग ही चारितम, Krishna सर्प निषेवितम। वो सब जहाँ जाते होंगे वहाँ तो, वहाँ तो जानवर होंगे, व्याल, Krishna सर्प, कोबरा इत्यादि भी रहते हैं जंगलों में। तो Krishna सर्प निषेवितम कथम कुमारो वहतया सार्धम वनम उपाश्रितौ। ऐसे कह के रोएं, फिर बैठ जाएं, फिर रोएं। बोले एक बात बताओ, अकेले क्यों आए? सब लोग बैठे थे चारों तरफ देख रहे थे। बोले एक बात बताओ सुमन, क्या बोले राम? अच्छा लक्ष्मण क्या बोले? क्या बोले? कुछ, कुछ तो बोलो। अब हम नहीं रहेंगे। आसितम शयितम भुक्तम सूत रामस्य कीर्तया। खाने सोने उठने के बारे में बताओ। जीविष्यामि अयम एतेन ययाति, ययाति की तरह हम भी खत्म होने वाले हैं। अब इन्होंने बताना शुरू किया, क्या आप सुनिए, और सब बताया कैसे कैसे हुआ, क्या क्या पूरा इंसिडेंट हुआ, कैसे लोग सो गए थे, जाग गए, वर्बेटम बताया। जैसे जैसे कुछ लोग ना एकदम वर्बेटम बता ले जाते हैं, एक एक बात उनको याद रहती है। कुछ लोग आधी अधूरी बात बताते हैं, कुछ कड़ा गप आधी आज बताएंगे, आज कल कुछ कॉल कर बताएंगे, जब जब याद आता है तब तब बताते हैं। लेकिन कुछ लोगों को सीक्वेंस के साथ अच्छे से याद रहता है। <laughs> उन्होंने सब अच्छे से बताया। उन्होंने कहा कि भरत राजा बनेंगे तो उनसे बोल देना कि सारी माँ का अच्छे से ख्याल रखें, पिता का ख्याल रखना, ऐसी बात बोले। अच्छा हाँ, और राम ने ऐसा किया। उस दिन निषाद आए थे तो निषाद चावल बना के लाए थे। कहा राम ने खाया? कहा नहीं। कहा क्यों? कहा उन्होंने बोला कि हमें मूल कंद ही खाना है। ये अपने हाथ को आंख पे रख के रोए। बोले फिर हम लोग गंगा जी के पास जा रहे थे, उन्होंने हमको बोला जाओ जाओ। लक्ष्मण जी ने कुछ कठोर शब्द बोले आपके लिए, लेकिन राम जी ने मना कर दिया बोलने के लिए। ये तुलसी Ramayan में आया। वो हाँ, राम जी ने बोला हमसे कि लक्ष्मण जी ने क्या बोला वो पिताजी को मत बताना।
ऐसा लगता है बड़े बोले थे सुमन जी। और जब जब हम आए अयोध्या, किसी ने हमको नमस्कार नहीं किया, किसी से हमसे ऐसा मतलब नहीं हुआ। अब दशरथ जी ने बोला कि देखो हमारा कोई हाथ नहीं था, वो कहाँ है राम जिनके बड़े बड़े हाथ थे, जब वो हमारे कमरे में आते थे तो हमारे कुछ साष्टांग प्रणाम, अगर पांच बार आते थे दिन में तो पांच बार प्रणाम करते थे, हमारे साथ बैठ के खाते थे, हम उनको देखते थे, उनकी लाल लाल बड़ी बड़ी आंखें थी, उनकी आँख, उनके कान में कुंडल रहता था, ऐसे करके वो विलाप करते करते अपना सर ऐसे ऐसे पीटे जमीन में कि हाय राम, हमने क्यों ऐसा कर दिया, राम हमको माफ़ कर दो, राम तुम चौदह साल कैसे रहोगे, तुम तो बहुत कोमल हो, ऐसे कैसे रहोगे। और फिर सीता जी के बारे में बोला। इस तरह से चलते चलते फिर वहाँ पे कौशल्या जी कमरे में रह गई। आज कौशल्या जी का मन ठीक नहीं था। कहा एक स्त्री के पास तो ही सहारा होता है, एक पति का और एक पुत्र का। आपने तो कभी बहुत ध्यान दिया नहीं, लेकिन आपने राम को वनवास दे दिया। आज सुनाया एक थोड़ा सा, आपने हमारा सब खत्म कर दिया। पच्चीसवां श्लोक है सिक्सटी फर्स्ट चैप्टर का, क्या बोले आपको। तत्र त्वं मम नैवासी रामश्च वनमाहिताः आहितः न वनम गन्तुमिच्छामि सर्वथा हा हता त्वया हतम त्वया हतम त्वया, बार बार यही बोल रही हैं वो। बोले हाँ आपने हमारा सब खत्म कर दिया। हाँ, चैप्टर सिक्सटी वन, ट्वेंटी फिफ्थ श्लोक एंड ट्वेंटी सिक्स श्लोक। हम, हम किससे बोलें, आप तो बात नहीं करते ज़्यादा, अब आज आप आए हैं बात करने। दशरथ जी ने कहा कि कौशल्या, अब नेक्स्ट चैप्टर पे आ गए। कभी कभी ये यही वाल्मीकि Ramayan का एक मानवीय टच दिखाते हैं कि कभी कभी किस तरह से आदमी का बैलेंस गड़बड़ा जाता है, जबकि बहुत बैलेंस थी है, कभी बोलती नहीं थी, कभी बोलती नहीं थी। उन्होंने कहा कौशल्या, हम्म, हम बहुत दुखी हैं ऑलरेडी, हमसे गलती हो गई है। तुरंत हाथ जोड़ा, किसने? कौशल्या जी ने। बोले हमसे गलती हो गई जो हमने बोला, आप हमारी इस बात को कभी याद मत रखिएगा।
<laughs> प्रसीद शिरसा याचे, बारहवां श्लोक। भूमौ निपतितास्मिते, बोले हम आपको प्रणाम करते हैं, आपने जैसा भी हमारे साथ किया हम उसको स्वीकार करते हैं। वास्तव में हम बहुत दुखी हैं, इसलिए कुछ हम पुट पटांग बात बोल गए, हमारे दुख ने विवेक ले लिया। पंद्रहवां श्लोक अंडरलाइन कर लीजिए। शोको नाशयते धैर्यम, शोको नाशयते श्रुतम, शोको नाशयते सर्वम, नास्ति शोक समो रिपुः। शोक पता है ना, कोई पिछली घटना हो गई है, छूट गई, और वो क्यों छूटी इसी को लेके हम परेशान रहते हैं, कुछ कर नहीं सकते। बोले हमें बहुत शोक है इसलिए हम ऐसी बात बोल गए, नहीं तो हम ऐसी बात नहीं बोलते आपसे, हम कभी नहीं आपसे बोलते, आप क्षमा कर दीजिएगा। शोक मतलब होता है, शोक मतलब होता है कि कोई चीज, एक होता है शोक भूत की वृत्ति है, भविष्य की वृत्ति मोह है, वर्तमान की वृत्ति राग है या क्रोध है। तो शोक पिछली वृत्ति है, कोई चीज बहुत चीज अच्छी खो गई, हाँ, तो आदमी के शोक से धैर्य चला जाता है। धैर्य मतलब बताया था एक सस्टेनिंग पावर, मतलब बड़े से बड़े दुख में जो आदमी का उसको उसका दुख का पर्पस दिख जाता है, उसको बोलते हैं धैर्य। बड़े से बड़े दुख आने पे लगे कि इसके कारण हम मैच्योर हो जाएंगे, तो it is agreeable sorrow. Sorrow के साथ हम एग्री कर गए, आई रेड, I हम एक्सेप्ट करते हैं उसको, उसको बोलते हैं धैर्य। जब आदमी एक्सेप्ट नहीं करता उसको, उसको बोलते हैं धैर्य खो दिया, he has lost himself. बड़ा से बड़ा दुख आया, उस दुख के आने पे हमको लगा कि इससे हम मैच्योर होंगे, भगवान कुछ इसका प्रयोजन है, आगे कुछ इसका फल अच्छा आएगा, इसलिए I will go through it. हमने सुबह एग्जाम्पल दिया था इंजेक्शन वाला, ब्लड टेस्ट इत्यादि वाला, इस अगर याद आ रहा हो, उसको धैर्य बोलते हैं। हमारे अंदर एक फैकल्टी आ गई और कुछ देखने की। धैर्य में एक श्रद्धा होती है, श्रद्धा के बेटे का नाम धैर्य है। कुछ अच्छा होगा, क्या होगा पता नहीं, कब होगा पता नहीं, लेकिन होगा, होगा। कैसे हम नहीं पता। लेकिन जब आप ईश्वर को हटा देते हो और उस समय डिवास्टेटेड हो जाते हो, तो उसको बोलते हैं इन्होंने अपना बैलेंस खो दिया, थोड़ा सा बकबक कर रहे हैं, बोल नहीं रहे हैं, बकबका रहे हैं।
एक बोलना होता है, एक बकबक करना होता है। He is not talking, he is blabbering now. कुछ भी बोल रहे हैं, हाँ, कुछ भी बोल दिया उटपटांग, ना आगे पीछा। शोको नाश्यते श्रुतम, जो सुता सुना हुआ होता है वो शोक से चला जाता है। शोको नाश्यते सर्वम, नास्ति शोक समो रिपु, इसलिए शोक नहीं करना चाहिए। ये सब आदत पड़ जाती है, हर चीज में दुखी होना। बोले चाय में चीनी नहीं, तुम्हारे में है? हाँ। नहीं तो एक चीनी वाला अलग है, एक बिना चीनी वाला, दो अलग अलग है। ऐसा हमें दिखा, वहां नोट लिखा है। तुम कौन सा लिए? हमें तो कोई भी ले लिया। नहीं नहीं, एक चीनी वाला भी है। अच्छा नहीं, हमारे में नहीं लिखा, नहीं है, लिखा है। आप कुछ पढ़ते तो हो नहीं, आप पढ़ो। फिर छोटी छोटी चीज में, अरे वो क्या सुबह क्या यार, क्या उसका नाम क्या है, पता नहीं क्या नाम है उसका। सुबह जो लड़का मिला था, आजकल सब भूल रहा है। ये सबके साथ होता है, लगता है न्यूरॉन्स कम हो रहे हैं, सब भूल रहा है। वो क्या था। और दूसरा बहुत आसानी से बता, बता देता है। अरे यार, उसको लगता है कितना कि हम सब भूलते जा रहे हैं, नाम भूल रहे हैं लोगों का, ये अच्छे से पहचानते हैं इसको, नाम ही भूल गए उसका। अब पूछना में उसी में शोक दुख, फिर दुखी होके बैठ गए उसमें। ये आदत बन जाती है, याद रखिएगा। वो जो मोमेंट होता है ना, वेस्ट हो गया। आपकी वृत्ति पुष्प होनी चाहिए। क्यों? भगवान को जा रही है वो। Don't give a waste product to the God. हम ही सर्व यज्ञानाम भोक्ता च प्रभुरेव च, हम ही सारे यज्ञ के भोक्ता हैं। अब यहाँ पे दशरथ जी लेटे हुए थे जमीन पे। हम्म, हम्म, आज उनकी जरूरत पड़ गई। जो सबसे बहुत अच्छ-, आज बहुत अच्छी लग रही है वो। <laughs> आज जो है वही अच्छी लग रही है, अंत में वही काम आई। कहा कौशल्या, हमने अपनी जवानी में एक बहुत बड़ी गलती किया था, जिसके कारण आज का दिन हुआ है।
क्या गलती किया था, अब उसके बारे में वो बताएंगे। हम्म, वो जो है ना उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि क्या गलती है। लेकिन देखो, हमें जो आश्चर्य की बात होती है, जो हम लोग के लिए एक पाठ है, किस तरह से एक वृत्ति, मतलब मंथरा की एक वृत्ति, लोभ की, एम्बिशन की, इतना तमाशा मचा दिया उसने। एक वृत्ति ने हिला दिया पूरी दुनिया को, एक वृत्ति। और भगवान राम की जो एक वृत्ति थी, कितनी स्थिर है उस वृत्ति से। जमीन पे सो रहे हैं, अभी भी हंस रहे हैं, अभी भी बात कर रहे हैं। कितनी कठोर होगी वो भूमि। तकिया उनका ये था। जब आदमी ना बहुत अच्छे स्टैंडर्ड से आता है और उसको कहीं थोड़ा सा लोअर में भी रुकना पड़ता है ना, तो बहुत मिस करता है उसको। मान लीजिए आप फाइव स्टार में रुकते हो या बहुत अच्छे होटल्स में रुकते हो और कभी आपको टू थ्री स्टार मिल गया, बड़ा स्टिंजी सा रूम था, पानी नहीं आ रहा था या बकेट टूटी थी, कुछ भी हुआ, फिर आप जो है ना बड़ा मिस करते हो, क्या यार, बहुत इरिटेटेड हो जाता है। जब आदमी को लग्जरी मिलती है उसकी, उसकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, फिजिकल और इमोशनल। लेकिन भगवान की इम्यूनिटी इन्फिनाइट है। न उनको के कहीं पे गुस्सा आ रहा है, न मंत्रा पे गुस्सा आ रहा है, न अपने भाग्य को कोस रहे हैं। उनकी वही हंसी, वही मस्ती, वही मुस्कुराहट, उनके चित्त में वही स्वातंत्र, वही फ्रीडम, वही मुस्कुराना, वही, अ, आनंद में रहना, वही ध्यान करना। एक बात आपको बोलते हैं, एक श्लोक, एक मंत्र आता है बृहदारण्यक में, मधुवातारितायते मधुक्षरन्ति सिन्धवः माध्वीर्न सन्तु औषधिः मधुनक्तमुतोषसि मधुमत् पार्थिवं रजा मधुदरोस्तन पिता मधुमान्नो वनस्पति माध्वीर गावो भवन्तु न। बोले यहाँ सब तरफ मधु ही मधु है, ऐसा कोई जगह नहीं है जहां पे भगवान न हो, सुख न हो। हमने बोला था ना सब जगह सब समय, लेकिन हमारी आसक्ति, हमारा अहंकार, हमारा काम सब ढक देता है। कितना निश्चल हृदय होगा। भगवान की लीला ये बताने के लिए है कि सारे जीवों तुमको भी ऐसे रहना चाहिए। उनको नहीं जरूरत है, वो तो भगवान है।
धर्म यही है तुम्हारा। अगर तुम्हारे साथ भी कल ऐसे वनवास हो तो तुम ऐसे ही रहना जैसे हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। तुम दशरथ जी की तरह पागल मत होना, न तुम कैकेयी की तरह भेद बुद्धि रखना, न किसी से कंपटीशन करना। अपने मस्ती में रहो, अपने अंदर के जो एक फव्वारा है उसको बार बार खोलो। आप कंट्रास्ट देखना कि क्या कंट्रास्ट है, ठीक है। उन्होंने कितनी आसानी से सब छोड़ा और वहां पे कैकेयी ने कितना कष्ट दे के छीना। <laughs> कितना कष्ट दे के छीना और इन्होंने आसानी से छोड़ा। अगले कक्षा में हम लोग आगे बढ़ते हैं। कितना चैप्टर हो गया? 48।